कैसे हैं आप लोग दोस्तों आज का जो मेरा वीडियो है वो बहुत इंपोर्टन है तो प्लीज ध्यान से सुनिएगा और इसमें शायद आपको अपने कई सवालों के जवाब मिल जाए अपने कई दुखों के कारण मिल जाए ठीक है और आप उनको कैच कर पाएं और आप उन आप एक ऐसे रिलेशन्शिप में हो जहां पे यू आप दो ओनली गीवर आप ही हो जो सब कुछ देते हो प्यार लग रिस्पैक्ट ठीक है डेडिकेशन कमिट्मेंट दे यू स्टार्ट इस रिलेशन्शिप यू आर होली कमिटेट तू डेथ परसन ठीक है आपने उस परस बट कमिट्मेंट आपको नहीं मिला है किसी भी टाइप का ठीक है अगर उनको उस चीज का कोई कद्र नहीं है और आप उनके साथ सिर्फ इसलिए जुड़े हैं बिकोज कहीं पर आपको ये रिलाइजेशन हो चुका है कि ये एक डिवाइन कनेक्शन है आप लोगों का या फिर पास लाइफ कनेक्शन है आप लोगों का बट आपको उस परसन का 3D पॉम को भी देखना होगा कि वो यहा ये बात मैंने बीच में इसलिए बोली क्योंकि अधिकतर इसलिए सेहन कर रहे होते हैं विकास देयार उनको ये लग रहा होता है कि कोई नहीं चलो ये बंदा अभी जो है अनवेकंड है इनको अभी इस चीज का रिलाइजेशन नहीं है ठीक है उन्हें उस चीज का रिलाइ सब कुछ दे रहा है कोई उनको अपना और कोई है जो उनसे इतना प्यार करता है वोपेस रिटर्न कुछ नहीं देना चाहते कि हम excuse देना, खुद को ये बंद करें, कि एक दिन इन्हें ये समझ आएगा, एक दिन इनको ये realize होगा, ठीक है, अगर आप इस hope में हैं कि एक दिन उनको ये realize होगा, एक दिन आपको उनको ये पता लगेगा, तो please, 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 खुद को value करें and walk away from this type of a relationship. If that person is meant to be with you, अगर ये आपके लिए है person, तो ये खुद चल के आपके पास आएंगे, उन्हें वो realize होगा, अगर वो आपको miss नहीं करते, वो आपके love को value नहीं करते, वो आपकी existence को value नहीं करते, आप पारे हो या जा रहे हो, उन्हें कोई फरक नहीं पढ़ रहा, ठीक है, अग then वो person आपको deserve नहीं करता है, no doubt he is your divine partner, even मैं कहूंगी कि अगर वो आपका divine partner भी है, तब भी वो आपको deserve नहीं करता है, ठीक है, you should take a step back, अपने आपको पीछे ले लीजिए, वहाँ से अपना हाथ खींच लीजिए, अपना आपको देना बंद करिए, अपने आपको उस person के उपर थोपना बंद कर दीजिए, क्योंकि करदवा है, मगर सच है, वो person आपको इसी तरह ले रहा है, जैसे आप अपने आपको उनके उपर थोपे जा रहे हैं, if he is not ready to receive your love, your respect, your time, आप अपना वक्त उनको दे रहे हैं, लेकिन उन्हें उस चीज़ का कोई value नहीं है, and आपको पता है, life में सबसे ज़्यादा कीमती चीज, जो है, वो अपका time है, ठीक है, right time आने पे, love आपको अपने आप मिलेगा, true love, आपको अपने आप मिलेगा, ठीक है, लेकिन जो time आप उस love को खोजने में, उस love को पाने में, उस love के लिए crave करने में निकाल दे जा रहे ह है, तो आज का मेरा topic यही है, please किसी भी relationship में, no doubt, he is your divine partner, he is your karmic, he is your lover, he is your soulmate, लेकिन खुद को value करना सबसे पहले जरूरी है, खुद को value करें, प्यार मिलता है तो प्यार दें, क्यार मिलती है तो care दें, time मिलता है तो time दें, love मिलता है, respect मिलता है, तभी love and respect दें, अगर वह पर आपको वापिस कुछ नहीं मिलता है, it means कि वहाँ उस person को आपके प्यार, love, care, respect, time की कोई जरूरत नहीं है, आप उन्हें वो attention जबरदस्ती का दे रहे हो, वो attention आप उनको जबरदस्ती का दे रहे हो, और सबसे ज़्यादा confusing state तब हो जाती है, जब आप किसी तरह के divine connection मे होते हो, तो वहाँ पर वो person immaturely behave करता रहता है, और आप इसलिए उस चीज को आने देते हो, क्योंकि आपको लगता है कि ठीक है, ये person अभी अनविकन है, इसलिए इस टाइप का behave कर रहे हैं, no, as a person, ठीक हमें divine connection का पता जाके लगता है, जब हम अपना 25, 26, 28 का age क्रॉस कर तो he should behave like an adult person, किसी immature बच्चे जैसा वो behave नहीं कर सकते हैं, ठीक है, माल लेजिए, वो unawaken है, but at the same time, he is a human being, है ना, और सामने वाले को भी उन्हें इनसान समझना होगा, अगर वो person आपको लटका के रखते हैं, आपको जाने भी नहीं देते हैं, और आपको attention या प्यार या क इसी तरह का वापिस कुछ भी नहीं दे रहे हैं, लेकिन जब-जब आप जाने की कोशिच करते हैं, वो आपको जाने भी नहीं देते हैं, then तो आपको बिल्कुल समझ आ जानी चाहिए, अपनी वाली condition, कि आप उनकी लाइफ में क्या हो, आप उनकी लाइफ में केवल उनको energy प्रोवाइड करा रहे हो, अपनी जो उन्हें चाहिए, constant चाहिए, चाहिए ही चाहिए, ठीक है, आप उनको over available हो रहे हो, and this is not a good sign, अच्छी बात नहीं है, किसी को अगर आपकी जरूरत नहीं है, तो आप उसे available रहो, इसके लिए आप क्या कर सकते हो, यह ऐसा कब होता है, ऐसा तब होता है, जब आप सब कुछ भूलके, सब कुछ पीछे रखके, आप एक person को उस pedestal पर बिठा देते हो, and बिन मांगे उनको अपनी तरफ से commit हो जाते हो, remember, जो आपको commitment देगा नहीं, या देने का willing नहीं होगा, वो आप से, मैं कह रहे हूँ, वो आप से कभी commitment मांगता नहीं है, यह आप खुद होते हो, जो इस वज़े से उनसे committed हो जाते हो, because you love them, ठीक है, तो आजपास नजर गुमाईए, आजपास जब आप उस person पे से अपना focus हटाईए, और जड़ा अपने आजपास नजर गुमाईए, कार्मी का excuse खुद को मन देजिए, because मेरा partner जो है, जो present partner है, वो मुझे ध्यान नहीं देता, उनके अलावा भी बहुत सी चीजें, बहुत से लोग हैं, जिनको आपके जरूरत है, जिनको आपके ध्यान की जरूरत है, जिनको आपके, कि वही love, वही care, वही attention, वही time की जरूरत उनको है, जो आप बिन मांगे इस person को दे रहें, इस particular person को दे रहें, ठीक है, बहुत से लोग ऐसे हैं, जब आप इस person को अपना love, care, respect और time दे रहे हो, बहुत से लोग ऐसे हैं, जो आप पे dependent हैं इस love, care, respect के लिए, और आप उनको इस चीज़ से वंचित कर दे रहे हो, वो आपके बच्चे हो सकते हैं, वो आपके parents हो सकते हैं, वो आपके other आपके life में हो सकते हैं लोग, सब कुछ छोड़ दीजिए, सब कुछ छोड़ दीजिए, आप कहेंगे कि कोई भी नहीं है, आप खुद, I guarantee you, जब आप उस person पे इतना ध्यान दे रहे हो, तब आप अपनी तरफ से भी लापरवा हो रहे हो, आप अपने time की respect नहीं कर रहे हो, आप खुद को love नहीं दे रह के से खुद को नहीं देख रहे हो, डिगनिफाइड मैनेर में खुद के साथ अप बिहेव नहीं कर रहे हो, ठीक है, तो अपनी dignity को पैस जानिए, अगर और किसी को आप आसपास नजर गुमाते हो, और और कोई असा नहीं भी मिलता है आपको, तो आप खुद तो हैं, पहला प्यार खुद के लिए, पहली respect खुद के लिए, पहला अपना self-esteem को देखिए, पहला time खुद के लिए, अपनी सांसे अपने लिए, ये time, ये वक्त, ये सांसे हम को दी हैं भगवान ने, इसलिए नहीं नहीं कि हम इनको यों बटो रहे हैं और किसी और को ले जाके पैश कर है if this person is not ready to commit you anything any place in your in the in his or her life अगर वो आपको अपनी लाइस में कोई जगह पर नहीं रखते हैं नहीं रखके देखते हैं then move out from their life उनकी life से चुपचाप निकल जाएए ठीक है वो बहुत ज़रूरी है हर रिलेशन में हर रिलेशन में खुद को बैल्यू करें प्यार दो तो प्यार मिलेगा अपने लिए कुछ पांटरी सट कर लिए कि प्यार दोगे तो प्यार मिलेगा, रिस्पेक्ट दोगे तो रिस्पेक्ट मिलेगी, केर दोगे तो केर मिलेगी और अटेंशन दोगे, तो आपको अटेंशन मिलेगी, यह आपको अपनी healthy boundaries दे है, उस सेट करके रखनी चाहिए, always in your life, ठीक है, तो थेंक्यू सो मज, बाइ